मैहर में नादन देहा ठाना पुलिस को एक बड़ी काम्याबी हाथ लगी है पुलिस ने यहां एक टबेरा गाड़ी से 981 सीशिया जब्त की है जिसमें एक नशीला कफ सीरप मौजूद था इसके साथ ही पुलिस ने 5 आरूपियों को भी पकड़ा है मुखविर की सूचना के बाद यह कारवाई की गई जब पुलिस ने सर्चिंग के दौरान एक टबेरा गाड़ी को रोक कर उसकी जाच परताल की तो पुलिस के होश हो गए एक तेज रफतार टबेरा गाड़ी अमर पाटन की तरफ जा रही थी उसमें काफी मात्रा में नशीले कफ सीरप कोरेक्स लोड थे अमर पाटन से मईहर की तरफ जा रही इस टबेरा गाड़ी को थाना प्रभारी केन बंजारे ने रोक कर जब इसकी जाच परताल की तो इसमें से 981 शीशिया जप्त की गई पुलिस अदिक्षक मईहर सुधीर अगरवाल ने बताया कि इस मामले में पाँच आरोपी पकड़े गए हैं और सभी से पोच्टाच की जा रही है जैसा कि आप जानते हैं रीबा जॉन में लगातार नसे के विरुद कारवाई की जा रही है इसी अनुक्रम में कल मईहर जिले के देहा थाना छेत्र में एक कारवाई की गई है बहान चेकिंग के दोरान एक मोटरफाइगल पर दो योबक मिले जो की पीछे से एक टवेरा गाड़ी को पाइलिट करके लेके आ रहे थे और जब उनको पकड़ा गया तो कुल पाच इसका सेवन ग्रामिल शेत्रों में युवाओं के दवार नसे गरूप में किया जाता है इन सभी को जबति किया गया है टवेरा गवाहन अपाचे मोटर साइकिल और पाच यूबक जिसमें से तीन उत्तर प्रदेश के प्रयागरा जिले के हैं और दो मेयर जिले के ही निवा निश्यत रूप से हमने उनसे पूछताच की जा रही है और उनके द्वारा जो जानकारी दी गई है उसके आधार पर हम इन सनलिप अनलोगों को भी पकड़ने का प्रूप करने हैं